हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दिशा बिष्ट गौड़ और आप देख रहे हैं JagranJosh डॉट कॉम। और इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ Current Affairs के क्वेश्चंस और क्या क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं और उनके सही जवाब क्या होंगे, उनके बारे में भी बात करेंगे। साथ ही इस वीडियो के एंड में एक सवाल आपको देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
संतोष ट्रॉफी के छिहत्तरवें संस्करण का खिताब किस टीम ने जीता? इसके ऑप्शन है मेघालय, कर्नाटक, महाराष्ट्र और सर्विसेज। इसका सही उत्तर है कर्नाटक। कर्नाटक ने चौवन साल का इंतजार खत्म करते हुए संतोष ट्रॉफी राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप जीत ली है। सऊदी अरब की राजधानी रियाद के किंग फहद इंटरनेशनल स्टेडियम में खेले गए फाइनल में कर्नाटक ने मेघालय को तीन दो से हराया। प्लेऑफ मैच में सर्विसेज ने पंजाब की टीम को हराकर प्रतियोगिता में तीसरा स्थान हासिल किया। मैच के उन्नीसवें मिनट में कर्नाटक ने बढ़त बना ली थी। कर्नाटक के रॉबिन यादव को प्लेयर ऑफ द चैंपियनशिप जबकि रजत पाल को गोलकीपर ऑफ चैंपियनशिप का अवार्ड मिला। कर्नाटक ने यह खिताब पांचवीं बार जीता है। इंडियन नेवी ने ब्रह्मोस मिसाइल की सफल टेस्टिंग की। ब्रह्मोस मिसाइल विकास कार्यक्रम भारत और किस देश का एक संयुक्त उपक्रम है? इसके ऑप्शन हैं यूएसए, रूस, फ्रांस, जापान। इसका सही उत्तर है रूस। इंडियन नेवी ने स्वदेशी सीकर और बूस्टर के साथ ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल का अरब सागर में सफल परीक्षण किया। यह टेस्टिंग कोलकाता कैटेगरी के निर्देशित मिसाइल विध्वंसक युद्धपोत से किया गया। ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के युद्धपोत रोधी संस्करण की पिछली टेस्टिंग अप्रैल 2022 में की गई थी। BrahMos aerospace private limited Bharat और रूस का एक संयुक्त एरोस्पेस और रक्षा निगम है, जो मुख्य रूप से ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल के निर्माण से जुड़ा है। इसकी स्थापना साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में की गई थी। ब्रह्मोस की पहली टेस्टिंग साल 2001 में की गई थी। आरबीआई ने हाल ही में किस कंपनी पर तीन दशमलव शून्य छह करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया? इसके ऑप्शन है गूगल पे, पेटीएम, अमेजन पे और भारत पे। इसका सही उत्तर है अमेजन पे। आरबीआई ने अमेजन पे प्राइवेट लिमिटेड पर तीन दशमलव शून्य छह करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। प्रीपेड से जुड़े कुछ दिशा निर्देशों का पालन न करने के कारण आरबीआई ने ये जुर्माना लगाया। अमेजन पे अमेजन के स्वामित्व वाली एक ऑनलाइन पेमेंट कंपनी है। एक प्रेस विज्ञप्ति में आरबीआई ने कहा कि कार्रवाई नियामक अनुपालन में कमियों पर आधारित है। शेष भारत की टीम ने किसे हराकर प्रतिष्ठित ईरानी कप का खिताब जीता? इसके ऑप्शन है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, गुजरात। इसका सही उत्तर है मध्य प्रदेश। शेष भारत की टीम ने मध्य प्रदेश को हराकर प्रतिष्ठित ईरानी कप का खिताब अपने नाम कर लिया। फाइनल मैच में शेष भारत ने मध्य प्रदेश को दो सौ अड़तीस रनों से हराया। जीत के लिए मिले चार सौ सैंतीस रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए मध्य प्रदेश की पूरी टीम अट्ठानवे दशमलव चार ओवर में एक सौ अट्ठानवे रनों पर सिमट गई। ईरानी कप भारत में डोमेस्टिक लेवल की एक बड़ी क्रिकेट प्रतियोगिता है। ये फाइनल मुकाबला ग्वालियर के कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम में खेला गया। 2022-23 का यह संस्करण ईरानी कप का उनसठवां संस्करण था। यह भारत में प्रथम श्रेणी क्रिकेट प्रतियोगिता है। नौसेना कमांडरों के सम्मेलन 2023 के पहले संस्करण का आयोजन किस विमान वाहक पोत पर किया जा रहा है? इसके ऑप्शन है INS Mumbai, INS Shardul, INS Kolkata और आईएनएस विक्रांत। इसका सही उत्तर है आईएनएस विक्रांत। नौसेना कमांडरों के सम्मेलन 2023 के पहले संस्करण का आयोजन भारत के पहले स्वदेशी विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत पर किया जा रहा है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज पहले दिन आईएनएस विक्रांत पर नौसेना कमांडरों को संबोधित किया। कमांडरों का सम्मेलन पहली बार आईएनएस विक्रांत पर आयोजित किया जा रहा है। सम्मेलन के आगे के फेस में चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ और भारतीय सेना और भारतीय वायुसेना के प्रमुख भी नौसेना कमांडरों के साथ वार्ता करेंगे। आईएनएस विक्रांत पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत है। इसका निर्माण केरल में कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा किया गया था। भारत ने किस देश के साथ अनुसंधान प्रौद्योगिकी और नवविचार सहयोग पर एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? इसके ऑप्शन है जर्मनी, मैक्सिको, ब्राजील और इटली। इसका सही उत्तर है मैक्सिको। भारत और मैक्सिको ने नई दिल्ली में अनुसंधान प्रौद्योगिकी और नवविचार सहयोग पर एक समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किए। इसमें विशेष रूप से aerospace, electronics, ocean science, biotech और हेल्थ केयर समेत कई प्रमुख प्रौद्योगिकी क्षेत्र शामिल है। इस अवसर पर विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह और मैक्सिको के विदेश मंत्री मार्सेलो एब्रार्ड उपस्थित थे। मैक्सिको एक उत्तरी अमेरिका के दक्षिणी भाग में स्थित है, जिसके उत्तर में संयुक्त राज्य अमेरिका है। इसकी राजधानी मैक्सिको सिटी है। अब इस वीडियो में हम आपको उस सवाल का सही जवाब बताते हैं जो हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था। वो सवाल था, केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग यानी कि सीईआरसी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? इसके ऑप्शंस हैं अजय सिंह, राजीव कुमार, जिष्णु बरुआ और उमेश अवस्थी। तो इसका सही उत्तर है जिष्णु बरुआ। अब इस वीडियो के साथ ही हम आपको एक सवाल के साथ छोड़े जाते हैं जिसका उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। तो वो सवाल है, प्रामेरिका लाइफ इंश्योरेंस लिमिटेड ने हाल ही में किसे अपना नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है? इसके ऑप्शन हैं पंकज गुप्ता, अजय माथुर, योगेश सचान, पंकज अवस्थी। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और अगर अब तक आपने JagranJosh को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एजुकेशन से जुड़े लेटेस्ट अपडेट को जानने के लिए आप JagranJosh को जरूर सब्सक्राइब करें।